जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित Prakash Joshi, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel एस्ट्रो आज में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं सैजिटेरियन यानी धनु राशि के मंथली राशि फल, यानी सितंबर का महीना धनु राशि वालों के लिए कैसा होगा, कैसी होगी धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार की, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। क्या ग्रह गोचर बदलाव लाएंगे धनु राशि के जीवन में, इस बारे में इस कार्यक्रम में मित्रों हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम धनु राशि की मंथली राशिफल सितंबर की कुंडली के बारे में चर्चा कर लेते हैं। ये सितंबर की कुंडली है। तृतीय भाव में शनि बैठे हैं, वक्री होके बैठे हैं, अभी अभी पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के अंदर ये गए हैं। इसका क्या रिजल्ट रहेगा इसके बारे में बात करेंगे। चतुर्थ भाव में राहु यानी कि फोर्थ हाउस में राहु का होना बहुत अच्छा नहीं माना जाता, ऐसे में कुछ सावधानी आपको रखनी है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। छठे भाव में गुरु ट्रांजिट कर रहे हैं, सप्तम भाव में मंगल ट्रांजिट कर रहे हैं और अष्टम भाव में बुध जहां चार नंबर लिखा वहां ट्रांजिट कर रहे हैं और शुक्र और केतु आपके दसम भाव में ट्रांजिट कर रहे हैं और नवम भाव के अंदर सूर्य ट्रांजिट कर रहे हैं अभी, और पंद्रह सितंबर के बाद ये चेंज हो जाएंगे यानी कन्या राशि में ट्रांजिट कर जाएंगे। तो इससे क्या ग्रह गोचर की स्थिति बनती है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले धनु राशि के हेल्थ के बारे में बात करें तो सितंबर का महीना उतना अच्छा नहीं है जितना और महीने थे, यानी सितंबर के महीने में छठे भाव में बृहस्पति का ट्रांजिट है, यानी आपको थोड़ा सा अगर आप बुरी चीज़ करते हैं, खासकर मित्रों आप बाहर का खाना खाते हैं तो आपको सावधानी बरतनी है। साथ ही साथ आप ड्रिंक ज़्यादा करते हैं तो भाई सितंबर का महीना आपको लीवर का इन्फेक्शन, किडनी का इन्फेक्शन हो सकता है, इसके योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ मीठे खाने वालों को परहेज करना पड़ेगा, शुगर की स्थिति बढ़ सकती है, तो थोड़ा अगर आप परहेज करेंगे तो, तो ठीक है, नहीं तो दिक्कत तो है ही। धन के फाइनेंस के बारे में बात करें तो धन के बारे में बात करें तो धन के स्वामी शनि है, शनि वक्री हैं, अभी अभी पूर्वा पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में ट्रांजिट किया है, यानी कि सितंबर के महीने में खासकर पाँच सितंबर से लेकर और अठारह सितंबर तक थोड़ा आपके लिए भारी समय रहेगा। धन कमाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इस ये जो डेट है पाँच से अठारह सितंबर बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा आपको। इस समय पे भारी नुकसान हो सकता है, आपको सरकारी नोटिस आ सकता है, सरकारी किसी पेनल्टी का भुगतान आपको करना पड़ेगा। बाकी पाँच से अठारह खराब है मित्रों धन के लिए, बाकी पूरा का पूरा सितंबर का महीना धन के लिए मध्यम रहने वाला है। बस ये डेट यहाँ पाँच सितंबर से और अठारह सितंबर तक भारी है। इसी प्रकार से परिवार स्तर, पारिवारिक भाव के बारे में बात करें तो पारिवारिक भाव में राहु बैठा है, जैसा कि मैंने कहा था। यदि आ, आपकी फैमिली में कुछ चोरी हो सकती है क्योंकि चतुर्थ भाव में राहु बैठा है, तो घर को अगर आप सात आठ दिन के लिए कहीं जा रहे हैं तो कोई ना कोई गार्ड, कोई ना कोई घर की रक्षा के लिए आप जरूर छोड़ के जाए, वरना सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, घर के अंदर कुछ चोरी हो सकता है।
साथ ही साथ सितंबर के महीने में फैमिली मेंबर के साथ में किसी मंदिर के दर्शन आप कर सकते हैं, तीर्थ यात्रा में आप जा सकते हैं और घर के लिए कोई भौतिक वस्तु की खरीदारी भी आप कर सकते हैं। वैसे तो फैमिली के लिए ठीक है, लेकिन कहीं जा रहे हैं, पाँच सात दिन दस दिन के लिए जा रहे हैं तो घर का ध्यान रखें, नहीं तो चोरी हो सकती है। साथ ही साथ अब धनु राशि के संतान के बारे में बात करें, चाहे छोटी संतान है चाहे बड़ी संतान है, सितंबर का महीना मिश्रित फलदायक रहेगा, अच्छा भी रहेगा बुरा भी रहेगा। एक तारीख से लेकर पंद्रह सितंबर तक सब कुछ छोटी बड़ी संतान के लिए नॉर्मल है, यहाँ पर कोई स्थिति नहीं बिगड़ रही है। सोलह तारीख से और तीस सितंबर तक संतान को बड़ा नुकसान हो सकता है, या संतान की वजह से या संतान के गुस्से की वजह से घर में कोई संतान नुकसान कर सकती है। बड़ी संतान है, अठारह प्लस संतान है तो वाहन का चालान, वाहन को ठोक सकती है। वाहन अगर आपने चलाने के लिए बड़ी संतान को दिया तो कुछ ना कुछ नुकसान सितंबर में करके आ सकती है, जिसमें वाहन पे भारी नुकसान हो सकता है। और छोटी संतान गुस्से में, जिद में कोई चीज़ तोड़ सकती है, उसके योग नजर आ रहे हैं, यानी तोड़ा फोड़ी के बड़े खर्चे के संतान के योग बन रहे हैं। विद्या करियर के लिए वैसे सितंबर का पूरा महीना ठीक है। इसी प्रकार से स्टूडेंट के बारे में, विद्यार्थी के बारे में कहूँ तो सितंबर के महीने में भाई मंगल आपके सप्तम भाव में विराजमान है और आपकी राशि को देख रहा है, तो स्टूडेंट से यही कहना चाहूँगा, छोटी-छोटी बातों में गुस्सा बिल्कुल ना करना, नहीं तो गुस्से के आवेश में आके आप अपना ही नुकसान कर बैठ सकते हैं, अपने ही मोबाइल, अपनी ही चीज़ें तोड़ सकते हैं, यानी अपना नुकसान करने के सितंबर में योग बनते हैं। बाकी विद्या के लिए के लिए बहुत ही अच्छा है सितंबर का महीना, और चीज़ में दिक्कत नहीं है, लेकिन आवेश में आके आप अपना नुकसान करा सकते हैं। बात करें धनु राशि वाले, उनकी जो नौकरी करते हैं तो उनके लिए सितंबर का महीना मालव्य योग शुक्र द्वारा बन रहा है, शुक्र केंद्र में मालव्य योग बना रहे हैं। पाँच तारीख से लेकर और सत्ताईस सितंबर यानी करीब करीब पूरा ही महीना आपकी अच्छी सेल रहने वाली है। मनचाहा ऑफिस से आपको काम मिलेगा, जो काम आप चाहते हैं ना वो आपका बॉस, आपके सीनियर आपको देने वाले हैं। ऑफिस के अंदर पॉजिटिव माहौल रहेगा, पॉजिटिव वाइब आएगी, यानी बहुत ही अच्छा माहौल है, बहुत अच्छा आप काम करने वाले हैं। इनफैक्ट आप सितंबर के महीने में ऑफिस मित्रों के साथ में किसी मंदिर, किसी, किसी तीर्थ में भी जाने वाले हैं, यानी नौकरी भाव तो बहुत अच्छा है। अब बात कर लेते हैं धनु राशि के दाम्पत्य जीवन की। तो सबसे पहले हम प्रेमी प्रेमिका या पति पत्नी दोनों हो, दो बड़ी घटनाएँ आपके जीवन में हो सकती है, क्योंकि मंगल का ट्रांजिट आपके सप्तम भाव में, यानी मंगल का गोचर आपके सप्तम भाव में। पहला, आपके पार्टनर के हेल्थ के इशू आप देखेंगे सितंबर में बहुत ज़्यादा बढ़ गए। पार्टनर को कभी पेट में दर्द होगी, कभी उनको एलर्जी हो जाएगी, कभी सर में दर्द होगी, कभी हाथ पैर में दर्द। पार्टनर हेल्थ के इशू आपको बहुत बताने वाला है, यानी चाहे प्रेमी प्रेमिका हो चाहे पति पत्नी हो, आपके पार्टनर के हेल्थ के इशू ज़्यादा रहेंगे। दूसरा देखा जाए तो पार्टनर के करियर में कोई डील कैंसिल हो सकती है, करियर में आपके वाद विवाद पार्टनर के रहेंगे, यानी करियर से भी बहुत ज़्यादा परेशान रहने वाला है। तो कुल मिला के पार्टनर के लिए सितंबर का महीना जो मंगल का ट्रांजिट है बहुत अच्छा नहीं है।
आप बात कर लेते हैं धनु राशि वाले, उनकी जो व्यापार करते हैं, अपनी दुकान चलाते हैं, अपनी फैक्ट्री चलाते हैं, तो कहीं ना कहीं मंगल और शुक्र दसम स्थान में ट्रांजिट कर रहे हैं सितंबर के महीने में। कहीं ना कहीं दो घटनाएं होती हुई नजर आ रही है। पहला चीज, आपकी काम बढ़ जाएगा इस ट्रांजिट से, यानी अच्छी सेल होती हुई नजर आएगी, कर्मचारी का बेस्ट परफॉर्मेंस होगा, जो काम छूट गया था वो भी काम आपको मिलेगा। तो यहाँ पर काम के लिए अच्छा है, लेकिन मशीनरी पे आपके खर्चे होंगे, कभी ये मशीनरी, कभी ये कंप्यूटर, कभी ये चीज़ आपकी खराब होती हुई नजर आएगी, यानी मशीनरी पे आपके खर्चे होंगे, लेकिन अदरवाइज काम अच्छा है। साथ ही साथ दो ग्रह गोचर का ट्रांजिट ऐसा हो रहा है जो कि आपको कुछ रिजल्ट देगा। पहला, तृतीय भाव में शनि वक्री होके पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में ट्रांजिट कर रहे हैं, तो भाई पड़ोसी से आपके वाद विवाद हो सकते हैं, पड़ोसी से आपके झगड़े हो सकते हैं सितंबर के महीने में। एक तो ये योग बन रहा है। दूसरा देखा जाए तो नवम भाव में सूर्य चंद्रमा का जो ट्रांजिट हो रहा है, तो विदेश से आपको कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है, काम का लाभ प्राप्त हो सकता है, या विदेश संबंधी कोई ना कोई जो आपने अप्लाई किया उसमें आपको कुछ खुशखबरी मिल सकती है, कुछ सफलता मिल सकती है। तो विदेश से संबंधित काम में आपको सफलता सफलता मिलती हुई नजर आ रही है। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं मकर राशि का सितंबर का महीना कैसा रहेगा, कैसी होगी उनकी धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार की स्थिति, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, और मकर राशि के ऊपर क्या ग्रह गोचर का इफेक्ट पड़ेगा, मकर राशि की मंथली प्रिडिक्शन सितंबर की क्या है, सितंबर में क्या अच्छा बुरा रिजल्ट मिलेगा, इसके बारे में चर्चा इस कार्यक्रम में हम करने वाले हैं। और मकर राशि वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करा करो। अगर आपको मेरी भविष्यवाणियाँ ठीक लगती हैं, यदि आप पे कुछ घटित होती है तो कमेंट बॉक्स में आप लिखकर मुझे दिखा सक मुझे जता सकते हैं कि आप क्या-क्या चीज़ें मैंने बोली है, कुछ चीज़ें सही हुई हैं, नहीं हुई है। आप कमेंट में ज़रूर लिखा करो, चाहे हुई हैं चाहे नहीं हुई है। चलिए सबसे पहले हम मकर राशि की सितंबर की मंथली कुंडली जान लेते हैं। तो ये मकर राशि की मंथली कुंडली है जो आपके सामने आ रही है। शनि आपके द्वितीय भाव में वक्री बैठे हैं और पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के अंदर वक्री हो रहे हैं। इससे कुछ गड़बड़ी आपको होगी, वो गड़बड़ी बताऊंगा क्या होगी। तृतीय भाव में राहु विराजमान है। तृतीय भाव भाई बहन का भी होता है, यात्रा का भी होता है, तो इसमें क्या करने वाला है राहु, उसके बारे में भी चर्चा करूंगा। साथ ही साथ गुरु आपके पंचम भाव में, जहां दो नंबर लिखा है, ये संतान का भाव होता है, तो यहाँ पर क्या रिजल्ट मिलेगा, संतान को अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बुरा रिजल्ट मिलेगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे। मंगल आपके छठे भाव में, बुध आपके सप्तम भाव में और सूर्य और चंद्रमा जहां पांच लिखा है अष्टम भाव में बैठे हैं। शुक्र और केतु नवम भाव में विराजमान है। तो ये आपकी मंथली कुंडली है। इसके अनुसार सबसे पहले आपके हेल्थ के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि जान है तो जान है, सब चीज़ बाद में, सबसे पहले हेल्थ। तो हेल्थ में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं पूर्वा भाद्रपदा नक्षत्र के अंदर शनि वक्री हो रहे हैं। आपकी राशि के स्वामी भी शनि हैं जो कि पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के अंदर है। तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में दांत में दर्द की प्रॉब्लम आपको रह सकती है, या कीड़े से संबंधित प्रॉब्लम आपको रह सकती है, या फिर आपको हड्डियों के ज्वाइंट से संबंधित परेशानी रह सकती है, कमर दर्द की समस्या रह सकती है।
या फिर आपको पुरानी बीमारी आपकी वापस आ सकती है, आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा, पुरानी बीमारी के लिए दवाई भी खानी पड़ेगी। खासकर आप हेल्थ से परेशान रहेंगे। तीन सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक आप ज़्यादा परेशान रहेंगे। अगर ये समय निकल गया तो आप मान के चलिए कि ये ग्रह गोचर, ये योग जो बना हुआ है वो निकल गया, इसके बाद कोई इफेक्ट नहीं होगा। इसका इफेक्ट होगा तो तीन तारीख से और 18 तारीख तक शनि का पूर्व भाद्र में पदा नक्षत्र में वक्री का इफेक्ट होगा। अब धन की स्थिति के बारे में, मकर राशि के बारे में बात कर लेते हैं। तो धन की स्थिति में द्वितीय भाव में आपके शनि विराजमान है, वहीं पर अष्टम भाव के अंदर सूर्य बैठे हैं और दोनों की एक दूसरे पे दृष्टि है, यानी सम सप्तक योग बन रहा है। जब सूर्य शनि आमने सामने आ जाते हैं ना मित्रों, तो सम सप्तक योग बनता है और इसका थोड़ा सा आपको अच्छा बुरा दोनों प्रकार का रिजल्ट मिलेगा। यानी सितंबर में आ, मकर राशि के जीवन में तीन घटनाओं के योग बनते हैं। पहली घटना के बारे में बात करें तो सितंबर में सरकारी काम में आपका धन खर्च हो सकता है, कोई नोटिस आपको शनि समतक जो समसप्तक योग बना हुआ है उससे आपको मिल सकता है। किसी सरकारी काम में भुगतान करना पड़ सकता है, किसी पेनल्टी का भुगतान मकर राशि वालों को करना पड़ सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ देखा जाए तो 12 तारीख से और 30 सितंबर के बीच में आप पे कहीं से धन भी आता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि एक्स्ट्रा इनकम के आपके योग भी बढ़ रहे हैं, लेकिन वो 12 सितंबर के बाद ही बन रहे हैं, ये याद रखिएगा। 12 सितंबर से पहले धन की, धन के खर्चे ज़्यादा है। 12 से 30 सितंबर के बीच में धन का फ्लो आपका होगा, धन यहाँ से आने लगेगा, डील क्रैक से धन आपको यहाँ से मिलेगा। साथ ही साथ तीसरी घटना के बारे में बात करें तो किसी स्त्री की एडवाइस से आपको धन लाभ होता हुआ नजर आएगा। कोई स्त्री आपको कोई बढ़िया काम दे सकती है, कोई बढ़िया सुझाव दे सकती है। तो भाई आ, सितंबर के महीने में कोई स्त्री जो भी एडवाइस धन से संबंधित धन को बढ़ाने के लिए दे तो उसको मान जरूर लीजिएगा। वो लक्ष्मी के समान, सरस्वती के समान उसके मुंह से वाणी निकली है जो आपके लिए लाभप्रद हो सकती है, यानी कि उसको लाइटली मत लीजिएगा। तो ये तीन घटनाएं होती हुई नजर आ रही है। फाइनेंस के बारे में अगर बात करें तो फाइनेंस 12 तारीख के बाद मकर राशि का अच्छा होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं पर अब बात कर लेते हैं परिवार भाव की, तो परिवार भाव बहुत अच्छा नहीं है सितंबर के महीने में, क्योंकि इस परिवार भाव के स्वामी मंगल है। मंगल मिथुन राशि में छठे भाव यानी रोग भाव, शत्रु भाव में बैठे हैं। तो परिवार में अधिकतर आप देखेंगे कि सितंबर के महीने में कभी कोई बीमार पड़ जा रहा है, कभी कोई बीमार पड़ जाता है, कभी कोई बीमार पड़ जा रहा है, यानी कि अधिकांश लोग थोड़ा हेल्थ के इश्यूज को जूझते हुए नजर आएंगे। हेल्थ की प्रॉब्लम परिवार के सदस्यों के साथ में होगी। साथ ही साथ मंगल क्योंकि छठे भाव में चले गए हैं तो घर के अंदर अचानक टीवी, बिजली के उपकरण अचानक खराब होंगे, वाहन में खराबी होगी, उससे भी आप थोड़ा परेशान रहेंगे। तो पारिवारिक स्तर से मंगल जो छठे भाव में चले गए हैं तो थोड़ा सा सितंबर का महीना बहुत लाभकारी नजर नहीं आ रहा। इसी प्रकार से अब हम संतान के बारे में बात कर लेते हैं। मकर राशि जिनकी छोटी या बड़ी संतान है, तो पहले हम छोटी संतान के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि जिनकी उम्र एक वर्ष से लेकर सत्रह के अंडर अंडर है, तो उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो उनका सितंबर का महीना विद्या के लिए अच्छा है, करियर के लिए अच्छा है, लेकिन हेल्थ के इशू चार पाँच दिन सात दिन रह सकते हैं। ईएनटी की प्रॉब्लम आपकी संतान को रह सकती है, बाकी नॉर्मल है, यानी छोटी संतान के लिए अच्छा है। बड़ी संतान के बारे में मकर राशि के बारे में बात करें तो उनका मित्रों के साथ में तीर्थ यात्रा में जाने के योग बनते हैं या फिर घूमने जाने के योग बनते हैं। खासकर देखा जाए तो 10 तारीख से लेकर 30 तारीख के बीच में यात्रा में जाने के योग बनते हैं। या तो आपको सच बता के जाएंगे मित्रों या आपको बरगला के जाएंगे, लेकिन यात्रा में जाने के योग आपकी संतान का बनता है। साथ ही साथ आपकी बड़ी संतान को एलर्जी की समस्या, त्वचा रोग या इन्फेक्शन की प्रॉब्लम भी रह सकती है। तो कुल मिला के चाहे छोटी संतान हो चाहे बड़ी संतान हो, वैसे संतान का मामला ठीक है। अब बात कर लेते हैं विद्यार्थियों के बारे में, स्टूडेंट के बारे में। तो स्टूडेंट का सितंबर का महीना बहुत अच्छा नज़र नहीं आ रहा है। कुछ सावधानियां स्टूडेंट को सितंबर में रखनी है। पहला, तीन घटना सितंबर में होने के योग बनते हैं। पहली घटना, भीड़ भाड़ वाली जगह पे स्टूडेंट लोग जाते हैं तो अपना सामान का ध्यान रखें, क्योंकि कोई वस्तु चोरी या किसी वस्तु की हानि के योग सितंबर में आपके बन रहे हैं। दूसरा देखा जाए तो किसी गुरु से अचानक आपकी मुलाकात होगी, किसी गुरु से आपकी भेंट हो सकती है, किसी तीर्थ में आप जा सकते हैं मित्रों के साथ में, इसके योग बन रहे हैं। तीसरा देखा जाए तो गलत संगत वाले लोगों से आपकी मित्रता बढ़ सकती है, कुछ गलत काम आप भी कर सकते हैं, यानी कि कुछ गलत काम करने के आपके सितंबर में योग बनते हैं, तो संभल के रहिएगा, गलत मित्रों से दोस्ती मत कीजिएगा, उनके साथ कहीं मत जाइएगा, नहीं तो आप बिगड़ सकते हैं, याद रखिएगा। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले उनकी जो नौकरी करते हैं, उनका सितंबर का महीना कैसा रहेगा। तो सितंबर का महीना दो भागों में मित्रों बढ़ता है, क्योंकि मंगल और बुध आ, आप पर सितंबर के महीने में हावी होने वाले हैं, तो दो भागों में आपका सितंबर का महीना नौकरी वालों का बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एक तारीख से लेकर 21 सितंबर के बीच में आ, काम में बहस होगी या किसी कलीग से बहस या बॉस से आपकी बहस हो सकती है। जल्दीबाजी में नौकरी छोड़ने का या ईगो में चीज़ को लेने की कोशिश ना करें, नौकरी छोड़ने की कोशिश ना करें, नहीं तो बहुत बड़ा नुकसान आपको होगा। आगे कुछ समय तक आपको नौकरी नहीं मिलेगी, आगे समय तक आपकी प्लानिंग सफल नहीं होगी। तो जल्दीबाजी में एक तो काम करने की कोशिश ना करें, जल्दी कोई झूठ ऐसा ना बोले कि ऑफिस में पकड़ा जाए। कोशिश करें कि सितंबर के महीने में सच ही बॉस को, सीनियर को बोले, अपनी प्रॉब्लम जो सच्ची है वो बताएं, झूठ और बरगलाए नहीं सीनियर को, नहीं तो पकड़ा जाएगा और आपको बड़ी दिक्कत आएगी।
साथ ही साथ देखा जाए तो किसी भी काम में आपका मन नहीं लगेगा 21 सितंबर तक और कहीं ना कहीं गलतियां पे गलतियां होंगी। यानी सितंबर के महीने में सारे ख्यालों को छोड़ के आपको अपने काम में एकाग्रचित्ता करनी चाहिए, बहानेबाजी नहीं बनानी चाहिए और अपने काम को बड़ी ईमानदारी से करेंगे तो 21 सितंबर तक भाई ऐसे ग्रह गोचर चल रहे हैं कि कठिनाई तो होगी, लेकिन एकाग्रचित्ता से अगर आप करेंगे तो कहा जाता है ना, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, यानी अभ्यास करते रहेंगे तो गलतियां भी कम रहेंगी, जिससे कि आप 21 सितंबर का ये जो खराब काल है इसको निकाल लेंगे। फिर 22 तारीख से देखा जाए तो 22 से लेकर 30 सितंबर सब कुछ नॉर्मल है, अच्छी सेल होगी, यानी 22 तारीख तक जिसने निकाल दी उनके लिए तो अच्छा ही है। यानी कहीं ना कहीं नौकरी भाव के लिए 21 सितंबर तक भाई भारी रहेगा ये महीना। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले, उनकी जो दाम्पत्य जीवन में यानी लव कपल है, चाहे चाहे पति पत्नी है, तो कहीं ना कहीं सप्तम भाव में बुध कर्क राशि शत्रु राशि के बैठे हैं। तो सबसे पहले हम लव कपल के बारे में बात करें, प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात करें, तो कहीं ना कहीं तीन घटनाएं आपके पार्टनर के बीच में या पार्टनर के साथ में हो सकती है। पहला, सितंबर के अंदर जो आपके पार्टनर उनको पेट की प्रॉब्लम, ईएनटी की समस्या रहेगी। दूसरा, आपसे वाद विवाद, अपने माँ बाप से वाद विवाद, यानी वाद विवाद वाला महीना रहेगा, या पड़ोसियों से वाद विवाद। आप देखेंगे कि सितंबर में आपकी पार्टनर के बहुत लोगों से लड़ाइयाँ हो रही हैं, यानी वाद विवाद वाला आपके आपके पार्टनर के लिए सितंबर का महीना रहेगा। तीसरा देखा जाए तो परिवार से आपके पार्टनर को कोई लाभ प्राप्त होगा, कोई गिफ्ट भी सितंबर में मिलता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के लव कपल में जो आपके पार्टनर हैं उनके लिए बहुत अच्छा महीना नहीं है, हालांकि परिवार से कुछ सपोर्ट मिल रहा है लेकिन महीना अच्छा नहीं है। पति पत्नी के बारे में बात करें तो आपके पार्टनर को ईएनटी की प्रॉब्लम, पेट की कुछ परेशानी या नसों से संबंधित प्रॉब्लम रह सकती है, उसके योग सितंबर में बन रहे हैं। और करियर में देखा जाए तो करियर में ये सितंबर का महीना अच्छा है, आपके पार्टनर के काम की तारीफ होगी, आपके पार्टनर की आप खुद भी तारीफ करेंगे, आपके परिवार वाले भी तारीफ करेंगे और कोई सरकारी योजना का लाभ भी आपके पार्टनर को होता हुआ नजर आएगा या सरकारी मामलों में कुछ प्रॉफिट आपके पार्टनर को होता हुआ नजर आएगा। ऑफिस की तरफ से भी आपके पार्टनर को कहीं भेजा जा सकता है, डेपुटेशन में भेजा जा सकता है या यात्रा के योग ऑफिस की तरफ से आपके पार्टनर के बन सकते हैं। यानी कि पति पत्नी के लिए देखा जाए तो जो भी आपके पार्टनर हैं उनके हेल्थ के लिए महीना अच्छा नहीं है, अदरवाइज हर पक्ष के लिए बहुत अच्छा महीना रहेगा। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले, उनकी जो व्यापार करते हैं, अपना दुकान चलाते हैं, अपनी फैक्ट्री चलाते हैं, उनका सितंबर का महीना कैसा रहेगा। तो सितंबर का पूरा महीना तीन घटनाओं से से भरा हुआ है। यानी कि पहला, ऑफिस फैक्ट्री के अंदर पूजा पाठ आप कराने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है, या मंदिर का कोई काम आप कराने वाले हैं। दूसरा, ऑफिस के अंदर आपकी अच्छी सेल होगी, कर्मचारी के बेस्ट परफॉर्मेंस आपको सितंबर में नजर आएंगे, यानी सेल के लिए भी सितंबर का महीना अच्छा है। तीसरा देखा जाए तो मशीनों पे बहुत खर्चा होगा, बिजली पे बहुत खर्चा होगा, इससे आप थोड़ा परेशान रहेंगे। कभी ये मशीन खराब, कभी वो मशीन खराब, कभी वाहन खराब, यानी मशीनों पे खर्चे ज़्यादा हैं। अदरवाइज सितंबर का महीना अच्छा है। अब मकर राशि के साथ में विशेष भविष्यवाणियां क्या है सितंबर के महीने में, क्या ऐसी घटनाएं जो विशेष आपके जीवन में घटित हो सकती है, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो तीन घटनाएं हैं। पहली बा के बारे में बात करें तो तृतीय भाव के अंदर राहु विराजमान है, तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में मकर राशि वाले जुए, सट्टे, शेयर, जो आईपीएल आईपीएल चलता है उसमें किस्मत बिल्कुल ना आजमाए, क्योंकि जुए और सट्टे से आपको ज़बरदस्त नुकसान होगा। याद रखिएगा, बहुत सारा नुकसान, बड़ा नुकसान आपको हो सकता है। तो सितंबर में भैया इस तरह की चीज़ें अगर मकर राशि वाले करते हैं ना तो तौबा तौबा कर ले, नहीं तो बहुत सारी चीज़ें आपकी बिक सकती हैं। ये राहु जो तृतीय में बैठा है, पहले तो आपको छोटा लाभ देगा, उसके बाद आपको मारेगा। तो याद रखिएगा, इसकी चाल को पहचान लीजिएगा, समझ लीजिएगा। सितंबर के महीने में कुछ भी जुआ सट्टा, ये जो गैम्बलिंग होती है, ये बिल्कुल मत कीजिएगा, याद रखिएगा। दूसरा देखा जाए तो कहीं ना कहीं भाई बहन की तरफ से भी आपको कोई अशुभ समाचार सुनाई देगा सितंबर के महीने में, इसके योग भी नजर आ रहे हैं। तीसरा देखा जाए, जो आप विदेश यात्रा में जा रहे हैं या लंबी दूरी की यात्रा प्लान कर रहे थे, जो योजनाएं बना रहे थे, वो सितंबर में कैंसिल होती हुई नजर आएगी। आप खुद ही उसको कैंसिल करेंगे या जिनके साथ आप जा रहे हैं वो मित्र अचानक उसको कैंसिल कर देंगे, यानी प्लान धरे के धरे रह सकते हैं। तो तीन बड़ी भविष्यवाणियां सितंबर में घटित हो रही है। और मित्रों, यदि मेरी भविष्यवाणियां सच होती है तो कमेंट बॉक्स में लिखो, लोगों को पता चले कि ज्योतिष की भविष्यवाणियां सच होती है या नहीं होती है, इसके बारे में आप लिखो। कुंभ राशि के बारे में कि कुंभ राशि का सितंबर का महीना कैसे जाने वाला, कैसी हो गई कुंभ राशि की धन की, स्वास्थ्य की, उनके प्यार की, उनके प्रेम की स्थिति, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, उनके नौकरी की स्थिति, इसके बारे में मित्रों इस कार्यक्रम में डिटेल में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम कुंभ राशि की कुंडली के बारे में चर्चा कर लेते हैं। ये कुंभ राशि की मासिक सितंबर मंथ की कुंडली है। शनिदेव कहीं ना कहीं लगन में ही बैठे हुए हैं, अभी वक्री चल रहे हैं। राहु आपके द्वितीय स्थान में बैठे हैं और इसका आपको अचानक कोई रिजल्ट भी मिलेगा। इस इस पूरे कार्यक्रम में हम जानेंगे कि राहु का गोचर आपके लिए द्वितीय स्थान में कैसा रहेगा। बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में बैठे हैं, मंगल आपके पंचम भाव में, जहां तीन नंबर लिखा है वहां पर मंगल बैठे हैं, बुध आपके छठे भाव में बैठे हैं और सूर्य और चंद्रमा आपके सप्तम भाव में, जहां पांच नंबर लिखा है वहां पर बैठे हैं, और शुक्र और केतु अष्टम भाव में बैठे हैं। इसका अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का फल होगा और शुक्र केतु की युति अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का रिजल्ट देती है। तो यहाँ पर भी कुंभ राशि को सितंबर में अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का रिजल्ट मिलेगा। तो सबसे पहले हम ये जो कुंडली है इसके अनुसार सितंबर में स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं कुंभ राशि के। तो स्वास्थ्य में देखा जाए तो सूर्य और शनि एक दूसरे को दृष्टि दे रहे हैं, यानी सूर्य और शनि का समसप्तक योग बन रहा है। तो एक तारीख से लेकर पंद्रह सितंबर तक, जी हाँ, समसप्तक योग बनेगा और ये योग बहुत अच्छा नहीं है मित्रों कुंभ राशि वालों। तो कहीं ना कहीं हेल्थ की भारी समस्या का समा, का सामना करना पड़ेगा आपको। मानसिक रोग यानी बीपी की प्रॉब्लम, डिप्रेशन की प्रॉब्लम, हाथ पैरों में दर्द की समस्या, पिता पुत्र में वाद विवाद सहना ही पड़ेगा, कुछ ना कुछ सहना पड़ेगा, क्योंकि सूर्य और शनि का आपस में समसप्तक योग बन रहा है। या फिर किसी को चोट लगेगी, तो ये सारी चीजें जो होगी होगी, क्योंकि सूर्य और शनि आमने सामने टकरा रहे हैं। सोलह तारीख के बाद ये युति टूट जाएगी तो हेल्थ ठीक है, घर के अंदर कलेश का माहौल जो वाद विवाद चल रहा था वो भी शांत होगा। तो सोलह से इकतीस हेल्थ अच्छी है, लेकिन शुरुआती पंद्रह दिन तो भैया बड़े उठ उठा पटक वाले हैं। फाइनेंस के बारे में, कुंभ राशि के बारे में बात करें तो फाइनेंस में अष्टम शुक्र की सातवीं दृष्टि आपके धन भाव में बैठी है, तो कोई कहीं ना कहीं देखा जाए तो अष्टम की जो सातवीं दृष्टि है उससे आपको खूब सितंबर के महीने में धन लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। कोई ऐसी डील आपको मिल जाएगी जिसके अंदर आपको अच्छा खासा धन लाभ होता हुआ सितंबर में नजर आएगा। खासकर दो तारीख से लेकर 25 सितंबर तक धन की स्थिति कुंभ राशि की बहुत ही अच्छी है। मार्केट में रुका हुआ धन भी मिलता हुआ नजर आ रहा है, प्लस फाइनेंस की स्थिति अच्छी है। कुछ आप ऐसे काम भी करेंगे, कुछ ऐसे काम करेंगे जिसमें अच्छा लाभ प्राप्त होगा। तो कुल मिला के दो तारीख से और 25 सितंबर कुंभ राशि के लिए शुक्र की जो अष्टम दृष्टि है वो वो धन के लिए बहुत अच्छी है। साथ ही साथ कुछ धन आपका परिवार पे भी खर्च होता हुआ नजर आएगा, यानी आप परिवार की ज़रूरतों पे भी, क्योंकि धन आएगा तो आप परिवार की ज़रूरतों पे भी धन खर्च करते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ सितंबर के महीने में आपकी कोई वस्तु चोरी हो सकती है या गुम हो सकती है, उसके भी योग आ, बन रहे हैं। तो कुल मिला के कुछ झटके भी हैं, लेकिन फिर भी सितंबर का महीना धन के लिए अच्छा है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि के पारिवारिक जीवन की। तो यहाँ पर चतुर्थ भाव में बृहस्पति विराजमान है। बृहस्पति जब भी केंद्र में बैठते हैं तो कहीं ना कहीं अच्छा रिजल्ट देंगे। तो कहीं ना कहीं घर परिवार में कोई मांगलिक काम होने के योग बनते हैं। परिवार के साथ में सितंबर के महीने में आप तीर्थ यात्रा कर सकते हैं, यानी कि घर के अंदर कोई मांगलिक काम भी होगा और परिवार के साथ में किसी गुरु के आश्रम, किसी मंदिर के दर्शन, किसी तीर्थ में आप सितंबर में जाएंगे।
साथ ही साथ घर के अंदर इलेक्ट्रॉनिक आइटम की खरीदारी भी आप करेंगे और मही जो ये महीना है इसके अंत में यानी 20 तारीख से लेकर 31 सितंबर के बीच में परिवार के साथ में कहीं घूमने भी जा सकते हैं, उसका भी प्लान बन सकता है। तो पारिवारिक भाव बहुत अच्छा रहेगा सितंबर के महीने में। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले, उनकी जिनकी संतान है, चाहे छोटी संतान है चाहे बड़ी संतान। सबसे पहले हम कुंभ राशि के छोटी संतान के बारे में बात कर लेते हैं कि उनकी स्थिति सितंबर में कैसी रहने वाली है। तो छोटी संतान का मतलब जिनकी उम्र एक एक साल से लेकर और सत्रह साल तक है, तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में एकाग्रचित्ता की छोटी संतान में कमी रहेगी। थोड़ा आप देखेंगे कि सितंबर के महीने में संतान में गुस्सा और चिड़चिड़ापन बढ़ रहा है, संतान को एलर्जी की संभावनाएं रहेंगी। खासकर दो तारीख से लेकर और 25 सितंबर तक कहीं ना कहीं स्थितियां बहुत अच्छी नहीं है संतान की हेल्थ के लिए, उनके गुस्से के लिए, उनके चिड़चिड़ेपन के लिए। हाँ, सितंबर के महीने में मामा मामी या ननिहाल से संतान को कोई गिफ्ट मिल सकता, उसके योग बनते हैं। अब बात कर लेते हैं बड़ी संतान के बारे में। तो सितंबर का महीना काम में थोड़ा असफलता मिलेगी। जिस काम में आपकी बड़ी संतान यानी 18 से उम्र की प्लस की संतान है, वो सितंबर का महीना बड़ा स्ट्रगलिंग रहना रह सकता है। सितंबर के महीने में काम में असफलता मिलेगी, वाहन का चालान कटेगा और हेल्थ में ईएनटी, पेट की परेशानी, फूड पॉइजनिंग की समस्या बड़ी संतान को रहेगी। तो बड़ी संतान के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है सितंबर का महीना। तो कुल मिला के देखा जाए तो जो सितंबर का महीना है, मंगल जो पंचम में बैठे हैं, तो छोटी संतान के लिए फिर भी 50-50 परसेंट अच्छा है, लेकिन बड़ी संतान यानी 18 प्लस संतान के लिए तो 90 परसेंट सितंबर का महीना रोगदायक और बाधादायक रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले, उनकी जो विद्यार्थी हैं, जो स्टूडेंट हैं, तो भाई उनके जीवन में भी सितंबर में चार घटनाएं हो रही है, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, कुंभ राशि वालों चार घटनाएं। पहला, जो लव पार्टनर है, जिनसे आपका क्रश है, उनसे भाई कुछ ना कुछ किसी टॉपिक को लेकर वाद विवाद हो जाएगा, आप नहीं लड़ेंगे तो वो लड़ेगा। तो यानी कि आपके मित्रों से, आपके लव पार्टनर से आ, आपका वाद विवाद सितंबर में बन सकता है। दूसरा, आपको हल्की चोट लग सकती है, वाहन पे आपका खर्चा होगा, तीसरी घटना ये। चौथा, आपका हॉस्टल का या जहां आप रहते हैं वहां का स्थान परिवर्तन का योग भी बनता है। और सितंबर का महीना भाई स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा नहीं है, काम में असफलता मिलेगी, आप जो डिमांड रखेंगे दूसरों से वो पूरी भी नहीं होगी। यानी सितंबर का महीना विद्यार्थियों के लिए बड़ा संघर्ष वाला रहेगा। अब बात करते हैं कुंभ राशि वाले, उनकी जो नौकरी करते हैं, यानी जो चाहे गवर्नमेंट जॉब करते हैं चाहे आप प्राइवेट जॉब करते हैं, तो आपका सितंबर का महीना कैसा रहेगा इसके बारे में चर्चा करें तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में चार बड़ी घटनाएं होती हुई नजर आ रही है। पहला, एक तारीख से लेकर पंद्रह सितंबर तक नए काम के आपको ऑफर आ सकते हैं, नई जॉब का आपको ऑफर आ सकता है, पद प्रमोशन आपको मिलेगा, ये दूसरी घटना है। या फिर ऑफिस से कोई इच्छा आपकी मान ली जाएगी, ये दूसरी घटना है। या तो पद प्रमोशन मिलेगा सितंबर में, या कोई इच्छा, कोई डिमांड आपकी मान ली जाएगी। तीसरी देखा जाए, काम के लिए आपको दूसरे संस्थान में जाना पड़ सकता है, या काम के लिए आपको लंबी दूरी की यात्रा तय करनी पड़ सकती है। ऑफिस वाले आ, आपको कहीं दूर भेजने भेज सकते हैं सितंबर में, इसका योग नजर आ रहा है। चौथा देखा जाए, आपके काम के लिए आपको सम्मान मिलेगा, आपको अवार्ड में आपका चयन होगा, यानी आपकी परफॉर्मेंस के लिए या तो आप बड़े काम के लिए आपका चयन होगा, या आपके काम का एप्रिसिएशन, कोई सर्टिफिकेट मिलेगा, कोई सम्मान मिलेगा, कोई अवार्ड मिलेगा। तो कहीं ना कहीं कुंभ राशि वाले जातक और जातिका के लिए जॉब के लिए ये जो सितंबर का महीना यादगार रहेगा, आप भूल नहीं पाओगे, इतना याद रहेगा ये। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले उनकी जो दाम्पत्य जीवन में या तो लव कपल है या फिर पति पत्नी है, तो उनका सितंबर का महीना कैसा रहेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले प्रेमी प्रेमिका यानी लव कपल के बारे में बात करें तो तीन घटनाएं कहीं ना कहीं सितंबर में बन रही है। पहली घटना के बारे में बात करें तो पार्टनर से छोटी मोटी बातों को लेकर खूब वाद विवाद रह सकता है भाई। या तो आप वाद विवाद करेंगे या आपका पार्टनर आपसे वाद विवाद करेगा, तो सितंबर का महीना वाद विवाददायक रहेगा। दूसरा देखा जाए तो आपके पार्टनर को सरकारी योजना का कोई लाभ होगा या माता पिता से कोई लाभ मिलेगा या माता पिता से कोई लाभ आपके पार्टनर को मिल सकता है। तीसरा देखा जाए तो करियर के अंदर उनको पद और प्रोजेक्ट का लाभ होगा, अच्छी सेल होगी। तो कहीं ना कहीं जो आपके पार्टनर हैं उनके लिए धन और करियर के लिए सितंबर का महीना अच्छा है। उनको कोई सरकारी योजना या माता पिता से कुछ लाभ मिल रहा है, लेकिन आपसे वाद विवाद रहेंगे। अब बात कर लेते हैं पति पत्नी के बारे में। तो पति पत्नी के जीवन में भी सितंबर में मित्रों तीन घटनाएं होती हुई नजर आएंगी। पहली देखा जाए तो बेफालतू की आपके पार्टनर से बहस होती हुई नजर आएगी, या फिर बेफालतू का आपका पार्टनर कोई टेंशन लेगा, बेफालतू का वहम पालेगा। तो कुल मिला के आपका पार्टनर की बेफालतू से बेफालतू की बहस होती हुई नजर आ रही है और बेफालतू कामों में आपका पार्टनर आप देखेंगे कि परेशान भी होता हुआ नजर आएगा। बेफालतू के बेतुके बहम भी रखेगा आपका पार्टनर, तो आपका पार्टनर मानसिक रूप से थोड़ा परेशान रहेगा सितंबर के महीने में। दूसरा, दूसरी घटना के बारे में बात करें तो कोई सरकारी लाभ आपके पार्टनर को मिल सकता है या करियर में बड़ी डील या कोई लाभ मिलेगा। करियर के लिए आपके पार्टनर के लिए अच्छा सितंबर का महीना है। साथ ही साथ तीसरा देखा जाए तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में कोई तीर्थ यात्रा के योग नजर आ रहे हैं, यानी पार्टनर किसी गुरु से मिलेगा, किसी गुरु के आश्रम जा सकता है या फिर तीर्थ में जा सकता है, यानी आपकी और पार्टनर की यात्रा लिखी हुई है। तो तीन घटनाएं हैं सितंबर के महीने में। तो कुल मिला के दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो, तो मिश्रित फलदायक है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वाले, उनकी जो फैक्ट्री दुकान चलाते हैं, यानी अपना ही काम करते हैं। तो सितंबर का महीना व्यापार स्थल में कुछ रेनोवेशन का योग बनता है, यानी कुछ ना कुछ आप चेंज कराने वाले हैं, कुछ ठीक कराने वाले हैं, इंटीरियर कराने वाले हैं, यानी अपने को अप टू डेट करने वाले हैं। और एक तारीख से लेकर 20 सितंबर तक काम आप पे अच्छा रहेगा, धन भी आप पे अच्छा रहेगा। 21 तारीख से और 30 सितंबर यानी ये जो 10 दिन है ये टेंशन भरे रहेंगे, इस समय पे आपका खर्चा रहेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो 20 दिन व्यापारियों के लिए, अपने काम करने वालों के लिए बहुत अच्छे हैं और 10 दिन भाई टेंशन वाले रहेंगे, खर्चे वाले आपके रहेंगे। और साथ ही साथ जो कुछ सितंबर के महीने में कुंभ राशि पे गोचर हुए हैं उनका क्या रिजल्ट रहेगा उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो पहला गोचर हुआ है कि धन भाव में सितंबर के महीने में राहु बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में किसी कीड़े से के काटने से आपको इन्फेक्शन हो सकता है, कोई ततैया आपको काट सकती है। भाई राहु जब भी आपके धन भाव में बैठता है तो डंक लगता है, तो कहीं ना कहीं किसी कीड़े मकोड़े काटने से आपको इन्फेक्शन हो सकता है सितंबर के महीने में। और दूसरा गोचर कुंभ राशि पे अगर देखा जाए तो सितंबर में बुध का हो रहा है। बुध आपके छठे भाव में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में मामा मामी यानी यानी कि ननिहाल साइड से आपको कोई गिफ्ट, कोई उपहार मिल सकता है। भाई ये योग बन रहा है, अगर ऐसा योग बनता है तो भाई कमेंट में जरूर लिखें, क्योंकि ये, ये यूनिक योग है। साथ ही साथ देखा जाए तो किसी जानवर से आपका प्रेम बढ़ जाएगा सितंबर के महीने में, या तो उसको पालेंगे या उसकी सेवा करेंगे, सेवा करते हुए नजर आएंगे। जानवर भाव, जीव को खिलाने का भाव आप में जागृत होगा। साथ ही साथ तीसरा गोचर देखा जाए तो शुक्र और केतु की युति अष्टम भाव में बन रही है कुंभ राशि की, जो कि आपको अच्छा बुरा दोनों प्रकार का रिजल्ट कहीं ना कहीं आ, मिलेगा सितंबर के महीने में। पहले हम अच्छे के बारे में बात कर लेते हैं कुंभ राशि के, तो कहीं ना कहीं आ, अचानक ही किसी व्यक्ति के सुझाव से आपको अच्छा धन लाभ धन लाभ होगा, या फिर किसी उलझे हुए काम में आपको सफलता मिलेगी, या कोई व्यक्ति आपका उलझा हुआ रुका हुआ काम सॉल्व करा सकता है, यानी किसी व्यक्ति की सहायता या किसी व्यक्ति की जान पहचान से आपको बड़ा लाभ होगा, आपका रुका हुआ काम बनता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ आपका जो पार्टनर है वो भी आपको घर से संबंधित कोई खुशखबरी देने देगा, यानी कि ये तो अच्छा है शुक्र और केतु की युति से। बुरा क्या है, शुक्र और केतु की युति गुप्त स्थान में गुप्त रोग को बढ़ा देती है, यानी गुप्त स्थान में कोई रोग बन सकता है, कोई इन्फेक्शन बन सकता है। शुक्र और केतु की युति कुंभ राशि वालों को गलत संगत में डाल सकती है, अनैतिक संबंध बना सकती है, तो इसमें आपको सावधान रखना है, क्योंकि शुक्र और केतु का अच्छा भी रिजल्ट है और बुरा भी रिजल्ट रहने वाला है।
कि मंथली राशिफल सितंबर का मीन राशि के लिए कैसा रहने वाला, कैसी रहेगी मीन राशि की धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार की स्थिति, इसके बारे में डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले मैं मीन राशि की आप ये मंथली कुंडली देख लीजिए, ये आपके सामने आ रही है। इसके अनुसार हम चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य के बारे में बात करें, वैसे सब कुछ ठीक है, लेकिन राहु अनप्रिडिक्टेबल ग्रह है, तो कहीं ना कहीं अंदाजा लगाएं तो कहीं ना कहीं 10 तारीख से 28 सितंबर के बीच में मीन राशि के पैर में चोट लग सकती है या उनको गुम मोच की समस्या रह सकती है, ऐसा योग नजर आ रहा है। फाइनेंस के बारे में बात करें तो तृतीय यानी कि तीसरी जो शनि की दृष्टि आपके लिए काम बनाने वाली है, यानी सितंबर का महीना मीन राशि को बहुत कुछ शनि देने वाले हैं। अच्छा धन का लाभ आपको नजर आएगा, एक्स्ट्रा इनकम के आपके योग नजर आएंगे, रुका हुआ धन आपको सितंबर में मिलता हुआ नजर आएगा। यानी शनि की जो तृतीय दृष्टि है आपको धन देगी, लेकिन किस्तों में देगी। एक धन की किस्त आपको अभी प्राप्त होगी, फिर दूसरी किस्त मिलेगी, फिर तीसरी किस्त मिलेगी। यानी शनि जब भी धन देता है वो किस्तों में देता है, किस्तों में धन प्राप्त होगा। साथ ही साथ शनि की दृष्टि के कारण आपको सरकारी जो अटका हुआ काम है उसमें सफलता मिलेगी। मुकदमों में जो अटका हुआ काम है उसमें आपके जो फाइल है वो आगे बढ़ जाएगी। और साथ ही साथ थोड़ा आपका धन वाहन में खर्च होता हुआ, परिवार में खर्च होता हुआ नजर आएगा, यानी धन भी प्राप्त होगा लेकिन धन खर्च भी होता हुआ नजर आएगा। पारिवारिक क्षेत्र के बारे में बात करें तो घर के अंदर रेनोवेशन का काम हो सकता है सितंबर के महीने में, या परिवार के जो छोटे सदस्य हैं उनसे आप बड़े परेशान रहेंगे। छोटे सदस्यों के कारण थोड़ा परेशानी बढ़ सकती है, छोटे सदस्य घर में कलेश उत्पन्न उत्पात मचा सकते हैं, अन्यथा पारिवारिक स्तर ठीक है। संतान के बारे में बात करें तो पंचम भाव में बुध विराजमान है, तो कहीं ना कहीं चाहे छोटी संतान है बड़ी संतान है, संतान पे आपको ध्यान देना पड़ेगा सितंबर के महीने में। गेम में ज़्यादा ध्यान रहेगा संतान का, मोबाइल में ज़्यादा ध्यान रहेगा। परिवार यानी कि संतान बहुत झूठ बोलने वाली है, चाहे छोटी संतान है या बड़ी संतान है, बहुत बहाने बनाने वाली है। तो संतान की किसी बात पे आपको बिलीव नहीं करना सितंबर में। एक बार स्कूल में या उस व्यक्ति से संबंधित आपको कंफर्म करना है। पढ़ाई में फोकस नहीं रहेगा संतान का सितंबर के महीने में। साथ ही साथ कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में संतान का आप ट्यूशन चेंज कराने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। यानी संतान पे आपको बिलीव नहीं करना है, याद रखिएगा। विद्यार्थियों के बारे में बात करें तो विद्यार्थियों को सितंबर में दो बड़े लाभ एक हानि होती हुई नजर आएगी। पहला, माता पिता आपकी कोई आपको कोई भौतिक वस्तु देने वाले हैं, यानी आपके वो काम से संबंधित कोई चीज़ आपको माता पिता दिलाने वाले हैं। साथ ही साथ करियर के लिए सितंबर का महीना बहुत ही अच्छा है, लेकिन ऑन ऑनलाइन ट्रांजैक्शन यदि आप कर रहे हैं तो उसमें आपको हानि हो सकती है। तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या धन का आदान प्रदान करते समय स्टूडेंट लोग थोड़ा कंफर्म कर ले, जिस जिस संस्था को जिसको आप दे रहे हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वो सही है, पता चला कि आपका आपके साथ कोई ठगी हो जाए, इस पर ध्यान रखिएगा। मिथुन राशि वाले आप उनके बारे में बात कर लेते हैं जो नौकरी करते हैं, तो कहीं ना कहीं सूर्य और चंद्रमा दोनों सिंह राशि में विराजमान है, यश योग सितंबर के महीने में बन रहा है, तो आपको कहीं ना कहीं सितंबर के महीने में आपकी अच्छी परफॉर्मेंस रहेगी, अच्छी सेल आपकी रहने वाली है, पद धन का लाभ आपको मिल सकता है, ऑफिस से आपकी कोई इच्छा मान ली जा सकती है, यानी कहीं ना कहीं नौकरी के लिए सितंबर का महीना बहुत ही अच्छा है। मित्रों के साथ में नदी पहाड़ों की एक, की यात्रा के योग बनते हैं, तो करियर नौकरी के लिए मीन राशि के लिए सितंबर का महीना बहुत अच्छा है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों वाले उनकी जो दाम्पत्य जीवन में है, शुक्र केतु की शुक्र केतु सप्तम भाव में विराजमान है। तीन घटनाएं आपके साथ में बनेगी, चाहे आप प्रेमी प्रेमिका हो चाहे आप पति पत्नी हो, तो तीन घटनाएं सितंबर में बन रही है। पहला, पार्टनर को हेल्थ के इशू रहेंगे, पार्टनर को एलर्जी की समस्या, गुप्त स्थान में इन्फेक्शन की समस्या या गुप्त समस्या कुछ रह सकती है जो हर किसी को नहीं बताई जा सकती, वो पार्टनर को हेल्थ के इशू रह सकते हैं। दूसरा देखा जाए, करियर में पार्टनर के खुशखबरी प्राप्त होगी, पार्टनर करियर से संबंधित कोई खुशखबरी तो भाई आपको देने वाला है। तीसरा, पार्टनर को परिवार से या आपसे कोई बड़ा गिफ्ट भी प्राप्त होगा। तो दो घटनाएं तो अच्छी हैं, तीसरी घटना थोड़ी खराब है, यानी पार्टनर को हेल्थ के इशू कहीं ना कहीं सितंबर में रह सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वाले उनकी जो अपनी फैक्ट्री चलाते हैं, दुकान चलाते हैं, यानी अपना काम करते हैं, तो मिश्रित फलदायक सितंबर का महीना रहेगा। एक तारीख से लेकर सत्रह सितंबर तक आपको आपको अच्छी सेल होगी, कर्मचारी के अच्छे परफॉर्मेंस रहेंगे, यानी यहाँ तक आपका काम में वृद्धि होगी। 18 तारीख से लेकर 30 सितंबर तक काम आपका मंदा हो जाएगा, यानी देखा जाए तो आधा महीना अच्छा है और आधा महीना आपके लिए खराब है। अब बात कर लेते हैं ग्रह गोचर की विशेष घटना है जिससे कि आपको विशेष अच्छा बुरा फल प्राप्त होगा। पहला, तृतीय भाव में गुरु होने से सितंबर के महीने में मन में बहुत अशांति रहेगी, मन आपका बड़ा अशांत रह सकता है, आ, अपनों से ही आपको धोखा मिल सकता है, अपने ही आपके सितंबर के महीने में काम नहीं आएंगे, अपनों से थोड़ा वाद विवाद भी रहेगा, यानी अपनों से आपको दुख प्राप्त होगा, याद रखिएगा। दूसरा देखा जाए तो पंचम भाव के अंदर बुध बैठे हैं, तो शेयर सट्टे में आपको हानि हो सकती है, तो शेयर सट्टे में बिल्कुल लक ना आजमाएं, बहुत नुकसान होगा आपको सितंबर के महीने में, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सावधानी रखनी है, यानी इनमें हाथ ही नहीं आजमाना सितंबर में। तीसरा देखा जाए तो शनि बारहवें भाव में वक्री हैं। विदेशी जो काम से संबंधित आपको असफलता मिल सकती है। विदेश से संबंधित काम में जो अप्लाई किया है उसमें आपको बैड न्यूज़ मिलेगी क्योंकि शनि यहाँ पर वक्री है। तो कुल मिला के ये ये ग्रह गोचर से आपको रिजल्ट मिल सकते हैं। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।